चलिए तो देखिए part 3 कंटिन्यू करते हैं यहाँ पर अपने सैंपल पेपर्स का। तो देखिए क्या कह रहा है, सेक्शन नंबर बी पे आ जाइए। सेक्शन नंबर बी के पे सबसे पहला क्वेश्चन नंबर 21 जो है, सेक्शन नंबर बी पे क्वेश्चन नंबर 21, तो compound A oxidize in the presence of the strong oxidising agent to produce an acid है विच प्रेजेंट इन आर्ट्स। अब भाई आर्ट्स में जैसे ही आएगा तो अपन को याद आ गया मीथेनोइक एसिड का, किसका नाम याद आ गया है ना, फॉर्मिक एसिड, जिसी को मीथेनोइक एसिड, उसी को फार्मिक एसिड बोलते हैं, आईयूपीएसी में उसी को मीथेनोइक एसिड बोलते हैं।
मिथेनॉइक।
ओके, फॉर्मिक एसिड का फार्मूला क्या होता है, एच सी ओ ओ एच। क्या होता है, H C O O H. Write the IUPAC name of the both the compound, ठीक है ना। और a compound oxidize in the presence of strong oxidizing agent, कह रहा है एक कंपाउंड को ऑक्सीडाइज किया जाता है, है ना, ऑक्सीडाइज कर देता है in presence of strong oxidising agent to produce an acidic, produce an acid. तो मतलब एक तो ए जो है ऑक्सीडाइज कर रहा है और बी जो बना है दूसरा एसिड बना है। कह रहा है दोनों के कंपाउंड के नाम बताओ, उनके आईयूपीएसी नाम बताओ। Give the formula and IUPAC name of the next two member of the homologous series, और इसकी होमोलोगस सीरीज के अगले टू मेंबर के नाम बताइए। चलिए बताइए क्या हो सकता है ये।
मिथेनॉल।
देखिए जो ऑक्सीडाइज करता है, सबसे पहली बात यहाँ पे जो ऑक्सीडाइज करता है, तो ऑक्सीडाइज करने वाला बिल्कुल सही बात है, ऑक्सीडाइज करने वाला मीथेनॉल है। तो देखिए यहाँ पे कह रहा है कि सी एच थ्री ओ एच जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, है ना, वो <clears throat> देखिए जिसको ऑक्सीडाइज किया गया है, ज-, जिसको ऑक्सीडाइज किया गया, सॉरी जो ऑक्सीडाइज करता है वो नहीं, जिसको ऑक्सीडाइज किया गया है वो क्या है, मीथेनॉल है। क्या है वो, मीथेनॉल। समझिएगा अच्छे से इस लाइन को। मीथेनॉल को ऑक्सीडाइज किया गया है और मीथेनॉल को ऑक्सीडाइज करने के बाद क्या बन गया है आपके पास में, C H three C O O H, ये बन गया है। मिथेनॉल को ऑक्सीडाइज करने से आपके बाद बन गया C H three C O O H. The general formula of an alcohol can be written as R O H. जो जनरल फार्मूला होता है अल्कोहल का उसे आप कैसे लिख सकते हो, उसे आप लिख सकते हो आर ओ एच। आर मतलब एल्किल ग्रुप और ओ एच मतलब, ओ एच का मतलब जो होता है कौन सा होता है, hydroxyl group, where R is an alkyl group, where here C H two, C H two double, C H two twice added to the C H three O H, the next two members are C two H five O H and C three H seven O H. तो जो अगले दो मेंबर आपको दिए गए हैं वो ये दिए गए हैं। बताइए कोई प्रॉब्लम है, जिनका नाम है इथेनॉल एंड प्रोपेनॉल। समझिए इस क्वेश्चन को, बताइए कोई दिक्कत है क्या, ऐसे क्वेश्चन आएँगे एग्जाम में आपके, ये इंपॉर्टेंट है। बताइए समझ में आया क्या हुआ इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन में ये कहा गया है, क्वेश्चन को पहले अच्छे से पढ़ लो, क्वेश्चन में पढ़ने में ये कहा गया, क्वेश्चन को पढ़ो पहले, देखो क्या कह रहा है, compound A oxidise in presence of strong oxidising agent. एक कोई कंपाउंड है जो कि ऑक्सीडाइज हो गया है। आप याद रखो अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से क्या बनता है, अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है। क्या बनता है, कार्बोक्सिलिक एसिड। तो भैया कह रहा है कि किसी को ऑक्सीडाइज किया गया है, तो किसको ऑक्सीडाइज किया गया है, एक कार्बन के एक कार्बन के अल्कोहल को, एक कार्बन का अल्कोहल क्या होता है? C H three O H, C H three O H. तो एक कार्बन का अल्कोहल हुआ करता है C H three O H. C H three O H को आपने क्या किया? ऑक्सीडाइज कर दिया। और सी एच थ्री ओ एच को ऑक्सीडाइज करने के बाद आपका क्या बन गया? C double C H three, C sorry H C W H. मैं इसको लिख देता हूं, देखिए एक जगह आपके पास एक कार्बन का अल्कोहल था C H three C O H, ध्यान से देखिए स्क्रीन पे C H three C O H. आपको इस, आपने क्या कर दिया, इसको ऑक्सीडाइज कर दिया, तो ये क्या बन गया आपके पास में, ये भाई साहब मैंने गलत लिख दिया है, C H three O H था, इसको आपने ऑक्सीडाइज कर दिया तो ये बन गया H C O O H, ये बना है। देखो क्योंकि एक कार्बन है ना, तो यहाँ भी, भी कितने कार्बन होंगे, एक कार्बन होंगे। ये होती है इसकी ऑक्सीडेशन रिएक्शन। मतलब मन में बैठा लो कि अगर कभी भी आप एल्कोहल को ऑक्सीडाइज करोगे तो जितने कार्बन वाला एल्कोहल है उतने कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा। समझ में ना? इसी बात पर एक छोटा सा क्वेश्चन और मैं ले लूं। अगर आप C two H five O H को, इथाइल एल्कोहल को अगर आप ऑक्सीडाइज करोगे, अगर इथाइल एल्कोहल को ऑक्सीडाइज करोगे तो बोलो क्या बनेगा? C H three C O O H. यहाँ पे दो कार्बन थे तो यहाँ भी दो कार्बन का एसिड बनेगा। समझ गए ना? हाँ बिल्कुल सही। अब आपसे क्या पूछा जा रहा है कि ये जो एसिड बन रहा है इसके आगे के दो मेंबर बताओ, इसके आगे के दो मेंबर। तो यार बहुत ही आसान है, एक कार्बन में बनता है मीथेनोइक एसिड, दो कार्बन में क्या बनेगा? इथेनोइक एसिड, और तीन कार्बन में क्या बनेगा? बस तो इनका नाम बता दो। ये देख लो, तो हालांकि यहाँ पे इसका नाम पूछा गया है आपसे एल्कोहल का, तो एक कार्बन का दिया था मेथेनॉल, क्या नाम दिया था? दो कार्बन का क्या बनेगा? एथेनॉल, और तीन कार्बन का क्या बनेगा? प्रोपेनॉल। तो यहां पर ध्यान से देख लेना, मैं यहां पे किसकी बोली गई है होमोलोगस सीरीज बनाने की। Give the formula and IUPAC name of the next two member of the their homologous series. ठीक है, हाँ एक चीज की यहां कमी कर दी गई है भाई, दो कंपाउंड दे दिए गए हैं, दो कंपाउंड किसके दे दिए गए हैं? ए के। ए के दो कंपाउंड आपको होमोलोगस दे दिए गए हैं, बी के भी आपको देने पड़ेंगे क्योंकि क्वेश्चन ने लिखा है ऑफ देयर होमोलोगस सीरीज, है ना, देयर, देयर मतलब उनके। तो अब यहाँ पे समझ में तो नहीं आ रहा कि किन के, तो इसलिए हम दोनों के लिख करके आएंगे। तो जो अगला जो होमोलोगस सीरीज बनेगी, देखिए किसकी बनेगी, एच सी ओ ओ एच पहली थी, फिर इसमें सी एच टू ऐड कर दो तो C H three C H C H C O O H. अगली क्या बन जाएगी, C two H five C O O H. बिल्कुल सही, ये मिथेनोइक एसिड है, ये इथेनोइक एसिड है, और ये कौन सा एसिड है, प्रोपेनोइक एसिड। बोलिए क्लियर है, डन। देखिए जो दूसरा ग्रुप दिया गया है, एसिड का भी ग्रुप दिया गया है। एसिड का जो आपको दिया गया था प्रेजेंट इन आंट्स, वो था H C O H, methanoic acid बोलते हैं, और इसके दो आपको मेंबर दिए गए हैं, इथेनोइक और प्रोपेनोइक, आपको दो इसके मेंबर दिए गए हैं। डन। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है वानिया कंफ्यूज्ड, Okay, Vanya confused when she came to know that about the different structure of the butane. Define the property behind it and given give uh, and give different structure of the butane on the basis of the property. कह रहा बताइए कि मतलब कौन सी प्रॉपर्टी के बेसिस पे उसने अलग अलग स्ट्रक्चर दिए हैं, तो आंसर इसका क्या होगा बताइए, इसको क्या बोलते हैं ऐसी कि डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर दिया करते हैं, आइसोमर्स। बिल्कुल सही बात है, तो यहाँ पर आइसोमर्स के बारे में दिया गया है, आइसोमर्स की बात की गई है। आंसर देखिए, organic compound with same molecular formula but different chemical and physical properties are called isomer. This phenomenon is called isomerism. Example, two structure of two structural isomers are possible for the butane C four H ten. ये आपके पास में देखिए एक नॉर्मल स्ट्रक्चर दिया गया, इसको स्ट्रेट चेन स्ट्रक्चर है, और दूसरा देखिए ब्रांच चेन स्ट्रक्चर आपका इस तरीके से दिया गया। मैं तो कहूँगा कि आप इसको ऐसे बनाया करिए, नहीं ब्यूटेन के दो ही बनेंगे, एक आपका इस तरीके से बनेगा, एक ये बनेगा, एक ये बनेगा, नहीं ब्यूटेन के दो नहीं बने, ब्यूटेन के तीन नहीं बनेंगे, ब्यूटेन के दो ही बनेंगे, बना के देख लीजिए।
तीन बनते हैं ना।
नहीं बनाया
चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
कितने
हाँ अगला क्वेश्चन आप करिए क्योंकि ये क्वेश्चन बायोलॉजी का है। Okay, name the hormone secreted by the thyroid and, and कौन पिट्यूरी, पिट्यूटरी ग्लैंड।
सर ये है तो
यस, देखिए, देखिए आपने जो बनाया है ये स्ट्रक्चर, देखिए यहाँ पर थोड़ी सी बात करेंगे, एक मिनट मेरे भाई, देखो भाई साहब ये स्ट्रक्चर सेम है, देखिए आपने जो बनाया है ये स्ट्रक्चर यही है, एक दो तीन और यहाँ पर चार।
सी फोर एच
अब ध्यान से देखिए मेरा स्ट्रक्चर भी यही है, बीच वाले कार्बन पे मैंने एक उठा दिया है, तो आपने बस इसको सीधा रख दिया है, मैंने इसको ऐसा रख दिया है, तो ये एक ही चीज़ है, समझ में आ गया ना। तो एक ही ब्रांच मानी जाएगी, अलग अलग ब्रांच नहीं है। बोलो डन।
क्योंकि बीच से ही उठ रहा है।
हाँ बीच से ही उठ रहा ना, इसलिए एक ही ब्रांच मानी जाएगी, इसको दो ब्रांच नहीं मान सकते हो। बोलो क्लियर हो गया ना।
साइड से उठाते नहीं ना।
हाँ बस साइड से क्या, साइड से तो सीधी चेन ही होगी ना, वो साइड से तो सीधी चेन ही होगी, वो उसको आप कितना भी उठा दो। जैसे मान लो आपके पास कार्बन कार्बन कुछ इस तरीके से गया हुआ है, जैसे मान लीजिए आपके पास कार्बन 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 कार्बन, अब आप इसको क्या कर दो कार्बन कार्बन और इसको नीचे कर दो कार्बन कार्बन इस तरीके से, तो ये एक ही चेन मानी जाएगी, इसको दो चेन आप नहीं मानेंगे, इसको आप एक ही चेन मानेंगे। बोलो क्लियर है। चलिए ठीक है, अगला पेपर पे आइए, अगला पेपर देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 देखेंगे, पेपर 21 तो हो चुका है, क्वेश्चन नंबर 22, हाँ 22, name the hormone secreted by the thyroid and pituitary glands and specify one function of each. ठीक है ना, आपको बताना है कि आ, ऐसी मतलब कि आपको बताना है नेम the hormones जो कि ये ग्लैंड जो है ये सीक्रेट किया करती हैं, हाँ, और अब सभी के फंक्शन आपको बताने हैं कि इनके फंक्शन कौन-कौन से हैं। देखिए तो ईच ऑफ द फंक्शन क्या होता है, देखिए thyroid gland it secrete the thyroxine hormone. भाई साहब याद कर लो, थायराइड ग्लैंड कौन सा हार्मोन देती है, thyroxine, which regulate the metabolism of the carbohydrate, जो हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट का, फैट का और प्रोटीन का मेटाबॉलिज्म मेंटेन करता है। Iodine is essential for the synthesis And secretion of the thyroxine. Okay, iodine जो होता है वो एसेंशियल होता है synthesis and secretion of the thyroxine. Pituitary gland is also known as the master gland and the human body, uh, of the human body, uh, as it controls the functioning and secretions of the other gland. ठीक है ना। It secretes many hormones, one of which is, one of which is growth hormone. तो पिट्यूटरी ग्लैंड कौन सा हार्मोन देती है? Growth hormone. It regulate the growth and development of the bones and muscles. ये जो ग्रोथ हार्मोन होता है ये हड्डियों के डेवलपमेंट और मसल्स के डेवलपमेंट को रेगुलेट करता है। और थायराइड ग्लैंड जो होती है कौन सा हार्मोन? थायरॉक्सिन हार्मोन को सिक्रेट करती है। तो यहाँ पे दोनों चीजों के बारे में मैंने बता दिया। चलिए क्वेश्चन नंबर 33 की बात करते हैं। Question number, what is the role of the leaves, glomerulus and ureter in excretion of the various organism. तो आपको लीव्स का फंक्शन, पत्तियों का, और ये जो लिखा है ये दोनों, इनके आप एक्सक्रीशन सिस्टम में आपको इन सब के ऑर्गेनिज्म में इनके आपको इस्तेमाल बताने हैं कि इनके फंक्शन क्या-क्या हैं। तो आइए देखते हैं, बायोलॉजी का एक क्वेश्चन है। सबसे पहले देखिए, leaves plant can accumulate some of the waste in waste in leaves, these leaves fall off the, uh, the plant get rid of the waste. जब वेस्ट हो जाता है तो ये प्लांट से टूट जाती हैं। Glomerulus in nephron filters the blood passing through it. ये देखो भाई, ये फिल्टर करता है। And ureter transport the urine from kidney to urinary bladder. जो यूरेटर होता है ये ट्रांसपोर्ट करता है यूरिन को, है ना, कहाँ से, किडनी से लेके यूरेटरी ब्लैडर। तो भाई साहब ये बायो का पार्ट है, तो आप लोग को इसको याद ही करना पड़ेगा मेरी समझ में। आप लोग जो इसमें पार्ट होते हैं, किसके किसके पार्ट आपको पत्ती के पार्ट पूछे गए हैं, ये जो लिखा हुआ और यूरेटर के आपको पार्ट पूछे गए हैं। बोलिए बन जाएगा ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 की ओर चलते हैं। इन बर्ड्स एंड मैमल्स, हाँ, in birds and mammals the left and right side of the heart are separated. Birds में, चिड़ी पक्षियों में और मैमल्स में लेफ्ट और राइट साइड के जो हार्ट होते हैं वो अलग-अलग हुआ करते हैं, सेपरेट होते हैं। गिव रीजन, ऐसा क्यों हुआ करता है? बायोलॉजी का क्वेश्चन है फिर से एक बार। ओके, देखिए क्या होता है इसका रीजन, इसका रीजन मैं पढ़ देता हूं आपके सामने। ये देखिए एरिया का लिखा है क्वेश्चन नंबर 24 का answer. Heart of the mammals and bird are four chamber. Bird और मैमल्स के जो हार्ट होते हैं फोर चैम्बर होते हैं। It helps them various ways as these warm blooded animals. The metabolism is complex and the body temperature is to be maintain throughout. For all of the energy is constantly required. The separation keeps the oxygenized and deoxygenized blood for mixing allowing, uh, mixing allowing highly efficient supplied oxygen to the body. एक बार फिर से इसको आप पढ़ लीजिए और समझ लीजिए, ये क्वेश्चन बायो का है, एक बार इसको रीड कर लीजिए प्लीज। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए यहाँ पर आपके सामने एक डायग्राम बना हुआ है और कह रहा बताइए observe the diagram given and explain the phenomenon observe. तो देखिए पहले वाले में आपके पास में देखिए लाइट जो होती है दो पार्ट में टूट रही है, हालांकि रेड है वायलेट है और इसके बीच में सारे कलर होंगे तो इसको बोलते हैं डिस्पर्सन। क्या बोलते हैं?
और अगले में लाइट देखिए फिर से क्या हो जाती है, एक साथ हो जा रही है और इसके बाद व्हाइट लाइट बना रही है। मतलब ये है न्यूटन का एक्सपेरिमेंट। ये कौन सा है? न्यूटन का एक्सपेरिमेंट। और इस एक्सपेरिमेंट से साबित हो रहा है कि लाइट किससे बनी होती है, सात कलर से बनी होती है। तो ये लाइट के सेवन कलर से फॉर्मेशन होने की वजह को बता रहा है। आइए इसका रेजोल्यूशन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 का answer, a narrow beam of white light when incidented on the one prism, one face of the prism emerges as white light out of identical prism place, uh, emerges as white light out of an identical prism placed in the inverted position with respect to the first prism as shown in the figure given below. This recombination, this is recombination of the spectrum. बेटा याद रखना ये क्या कहलाता है, रिकॉम्बिनेशन ऑफ द स्पेक्ट्रम। मतलब स्पेक्ट्रम का पहले टूटना और बाद में वापस उसको मिला देना। This is called recombination of the spectrum of the white light is known as the reverse of dispersion. हाँ, तो पहले वाले में डिस्पर्सन हुआ है और दूसरे वाले में क्या हुआ है, reverse of the dispersion. This phenomenon of splitting of, uh, the, the phenomenon of splitting of the white light into its constituent color when it passes through the prism is called dispersion. जब लाइट प्रिज्म से गुजरती है सात कलर में टूट जाती है, इसको बोलते हैं डिस्पर्सन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये वाला हो गया पहला। चलिए, sun is visible two minutes before an actual sunrise, two minutes after sunset. देखिए सन जो होता है अपने उदय होने के दो मिनट पहले दिखाई देता है और डूबने के दो मिनट बाद भी दिखाई देता है। Give reason for your answer. चलिए ऐसा क्यों होता है सन के साथ? Advance sunrise and delayed sunset, advance sunrise and delayed sunset. एक लाइन में इसका मैं आंसर बोलूं तो इसका रीजन है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। क्या नाम है? हाँ, तो ये यहाँ पर आपके पास में एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन आना चाहिए। देखिए होता क्या है, it is because of atmospheric refraction. ये लाइन बहुत जरूरी यहाँ पे आनी चाहिए। When the sun light sun is slightly below the horizon, the light coming from it travels the less dense to the more dense air and refracted downwards. जो लाइट होती है लेस डेंस से, ओके, सन के पास टेम्परेचर ज़्यादा होता है, डेंसिटी क्या होती है, कम होती है, मतलब डेंस रेयरर मीडियम होता है और रेयरर से कहाँ होता है ज़्यादा, डेंसर तक जाती जाती है, इसलिए नॉर्मल की तरफ झुकती लगातार चली जाती है। और ऑब्जर्वर की आँख में जब ये पड़ती है तो ऑब्जर्वर लाइन ऑफ साइट में देखता है तो उसको सन का व्यू यहाँ पर दिखाई देता है, जबकि सन की एग्जैक्ट पोजीशन कहाँ पे है, नीचे है। यस और नो, क्योंकि लाइन ऑफ साइट के कारण ऑब्जर्वर एकदम सीधा देखता है। Yes. So light coming from the travels from the less dense to the more dense air and refracted downwards. The sun appears to be raised and can be seen 2 minutes before actual sunrise and 2 minutes after actual sunset. चलिए अगली बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए पहली बार है, नया है। Write the relation between the intensity of scattered light and its amplitude. आपको इंटेंसिटी और एम्पलीट्यूड में रिलेशन लिखना है, तो ये रिलेशन ट्वेल्थ क्लास में आएगा, हालाँकि इसको याद रख लीजिए। Intensity of scattered light is directly proportional to the square of the amplitude of the scattered light. I is proportional to A square हुआ करता है। ये इंटेंसिटी और एम्पलीट्यूड में रिलेशन हुआ करता है। इसको जस्ट याद कर लीजिए अभी, इसको मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूंगा इसके बारे में क्योंकि एग्जाम का टाइम क्लोज है। इसको बाद आप याद कर लीजिए कि intensity is directly proportional to A का square, intensity is proportional to A का स्क्वायर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, अगला क्वेश्चन क्या है?
Effective segregation of the waste at the point of generation is very important. जब भाई जैसे ही वेस्ट मैंने वेस्ट जनरेट हो उसी समय आप उसका इफेक्टिव, उसको सेग्रेशन कर दो। जैसे घर में सब्जियाँ काटते हो, ओके, और घर में दो पॉलीथीन लेकर के आए तो तुरंत एक को मतलब आप उसमें डाल दो गीला कचड़ा और एक को सूखा कचड़ा में डाल दो, एक को बायोडिग्रेडेबल में कर दो, एक को नॉन। ऐसा क्यों जरूरी है भाई? ऐसा तो बहुत जरूरी है, ऐसा करना ही चाहिए। देखिए effective segregation of the waste as biodegradable and non biodegradable is much easier to recycle. मतलब अगर यदि शुरू में ही इनको कर दोगे तो बहुत कम, बहुत आराम से इनको, आराम से इनको फिर से आप रिसाइकल कर पाओगे, है ना। अदरवाइज छांटने बीनने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, बहुत मेहनत लगेगी। Biodegradable waste use to make the manure out of compost, सही बात, सही बात है, कंपोस्ट से मैन्योर बनाने के लिए यूज हुआ जाता है। Where non biodegradable waste could be recycled and reused for various purposes. Also, also effective segregation of the waste means the less waste go, goes to the landfill, which makes it cheaper and better to people and, uh, and environment, जो कि environment के लिए बेहतर हुआ करता है। तो ये लाइन्स आप प्लीज़ एक बार टाइम देकर के एक बार इसको पढ़ लो बच्चों जल्दी से, एक मिनट का टाइम दिया जाता है आपको।